तो मैं आप लोगों को बता रहा था कि भगवान श्री राम बिलकुल सवेरे उठते अब विश्ष भगवान बड़े हुए अब देखिए भगवान का वतार किसके लिए हुआ है यदा यदा ही धरमश्य ग्लाने रभवति भारत अभ्युत्थान मधरमश्य तदात्मानं श्रजाम्यहं साधू के हित के लिए भगवान का जन्म रामजी के राज में एक साधू दुखी है कौन विश्वा मित्र महा मुनी ज्यानी वसे ही विपिन शुभ आश्रम ज्यानी विश्वा मित्र जी मुनी नहीं है महा मुनी है सुभ आश्रम में निवास करते हैं यग्य करते ही रहते हैं पर मारीच और सुबाहू का डर बना रहता है वे यग्य नहीं करने देते कितनी भी परिस्थितियां हो परिश्रम करे कोई कितना भी लेकिन क्रपा के बिना काम चलता नहीं है परिश्रम करे कोई कितना भी लेकिन क्रपा के बिना काम चलता नहीं है परिश्रम करे कोई कितना भी लेकिन क्रपा के बिना काम चलता नहीं है नेरा शान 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 श्ट होती न तब तक नेरा शान शान श्ट होती न जब तक दया भान जब तक निकलता नहीं है गया भान शब तक निकलता नहीं है गया भान शब तक निकलता नहीं है कर दो कर दो कर दो क्रपा के बिना काम चलता नहीं है परिश्णम करे कोई कितना भी लेकिन क्रपा के बिना काम चलता नहीं निराशा निशा निश्ट होती ना तब तक दया भानु जब तक निकलता नहीं है दमित वासनाएं अमित रूप लेकर जब अंतह करण में उपद्रियों मचाती तुफर क्रपाश इंदु श्रीराम जी के अनुग्रह बिनामन समहलता नहीं है म्रगवारी जैसे असत इस जगत से पुरुशार्थ केबल पे बचना है मुश्किल पर श्री हरी के सेवक जो छल छोड बनते उने फिरी ये संसार छलता नहीं है राजिश्वरानंद आनंद अपना पाकर ही लगता है जगजाल सपना तन बदले कितने भी परप्रव भजनविन कभी जन का जीवन बदलता नहीं है विश्वा मतर जी सोचते हैं कि इस बहाने जाओंगा आसू बहाने के लिए प्रभू की देऊई जिन्दगी में प्रभू को पाने के लिए और जा कहूँगा आपने घर में मुझे बुला लिया किन दुआया मैं तुम्हें वन में बुलाने के लिए और यग्य जो पूरण हुआ तो भाग दश्रत के खुले किन्तु आया यग्य में पूरण कराने के लिए और राम लख्षमन प्राप्त कर जग से कहूंगा गर्व से आजमाने जोर मेरा आजमाने के लिए विश्वा मित्र जी ने सोचा कि मैं राम लख्षमन जी के पास जाऊंगा उनको मागूंगा और अपना यग्य पूरण करा लूँगा अब विश्वा मित्र जी आयोध्या पुरिय आए महराज दश्रत के दरवाजे पर आये सेनिकों ने खबर भेजी कि महराज विश्वा मित्र जी आये है अब दश्रत जी घबड़ाए कि ये वही विश्वा मित्र हैं जो एक बार जाया इसी वंच में एक बार जाया हरिश्चंदर के जमाने में आये थे तब हरिश्चंदर थे तो आये थे आज रामचंदर हुए हैं तो आये हैं लगता है कि ये चंदर शब्द हमारे लिए शुभै नहीं है परवशिष्ट जी ने कहा साधूते होए नाकार जहानी बुलाओ दश्रच जी ने बड़ा स्वागत सतकार किया विश्वामित्र जी का चरणों को पक्खारा इसके बाद अपने पदपर बिठाला अपने सिंगासन पर और फिर चारों भाईयों को उनके चरणों में डाल दिया राम लक्षमन जी भरत जी और शत्रुगंजी को और जो विश्वामित्र जी ने राम जी को देखा राम देख मुनी देह विशारी देखा जैसे ही विश्वामित्र जी ने राम जी को आहाहा देखते ही देख गए और अब गौर से देखने लगे दश्रत जी ने सोचा इतने गौर से क्यों देख रहे हैं और मना भी नहीं कर सकते कि हो गया आप बस मत देखिये तो फिर कहने लगे के ही कारण आगमन तुम्हारा महराज आप किस कारण से आये हैं तो विश्वामतरजी बोले की राक्षच सताते है Hashem महराज में मार नहीं सकता क्या अरे तुम मार तो सकते हो पर आज में मारने वाले को नहीं मैं तो तारने वाले को लिने आया हूं नाम है तेरा तारन हारा, कब तेरा दरुशन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर, वो कितना सुन्दर होगा नाम है तेरा तारन हारा, नाम है तेरा तारन हारा